स्वागत करता हूँ मैं आपका प्रिविएस येर मेंस UPSC के पेपर डिसकेशन्स में इस लेक्चर सीरीज में हम लोगों ने 2013 के GS1 से लेकर GS3 सभी पेपर्स को थरली डिसकेश किया वर्ष 2014 में हम लोगों ने GS2 तक डिसकेशन कर लिया आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ GS3 वर्ष 2014 इस लेक्चर सीरीज में हमने देखा क्या है जो UPSC क्वेशन पूछता है उसके छोटे छोटे भाग कैसे करें हर एक भाग को किस तरीके से उसकी डिमांड के अनुसार ही अड्रेस करें किस तरीके से एक ऐसा आंसर लिखें जो इन तीनों भागों को अच्छे से अड्रेस करता हो इनकी पूरती करता हो और कैसे एक अच्छा इफेक्टिव भारी भरकम आंसर तेयार किया जाए जो कंटेंट से लदा हुआ हो पूरी लेक्टर सीरीज में हमने कीवर्ट को पकड़ना जाना हमने जाना कि भाई कैसे एक अप्रोच तयार की जाए कैसे स्ट्राटजी बनाई जाए कैसे टाइम मैनेज करना है तो मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी एक गुजारिश रहेगी अगर आप लोगों ने मुझे इसी वीडियो से इसी लेक्टर से जोईन किया है तो प्लीज हमारे पूराने वीडियोज देखें एक प्लेलिस्ट हमने आप लोगों के लिए तयार कर दी है सभी वीडियोज उसमें एक एक करके लगे हुए हैं सब वीडियोज देखें इन डेफ्ट एनलिसिस से हमारी थरो जो है डिसकेशन से आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा आपके आंसर्स को आप बहुत इंप्रूफ कर पाएंगे फिर भले ही आपके यूपीएसी के मेंस हो या फिर कोई स्टेट के मेंस मैं दावा करता हूँ आप एक अच्छा आंसर लिखने में सक्षम हो पाएंगे तो प्लीज सभी वीडियोज देखें और फिर हमारे साथ कदम से कदम मिला कर आगे बढ़ें अगर आपको इस लेक्चर सीरीज की पीडियेफ चाहिए हो तो आप जॉइन कर सकते हैं हमारे पेड कोर्सेज ये पेड कोर्सेज जो हैं ये टेलीग्राम पे अवेलिबल हैं यहाँ पे हम आपको बहुत सारी सुवधाएं देते हैं जैसे कि आपको स्टडी मठीरियल दिया जाता है दूसरी बात अगर टीचर से आपको बात करनी है तो आप टीचर से one-to-one interaction कर सकते हैं उसके अलावा भी और भी जो स्टेट के exams हैं PCS exams हैं उन सबकी भी आपको guidance दी जाती है तो इस बारे में अगर आपको और भी information चाहिए हो आपको interest हो तो आप इन दिये गए दो नमबरों पे संपर्क करें हम आपकी जरूर साहता करेंगे तो आईए शुरू करते हैं हमारी आज की lecture series GS का तीसरा भाग वर्ष 2014 में शुरू मैं करता हूँ हर बार की तरह quick revision के साथ answer लिखने से पहले जरूरी है answer के basic को जाना जाए उनमें उत्रा जाए उनको समझा जाए तो answer लिखने से पहले जरूरी रहता है right approach right approach बंती कैसे है keyword के द्वारा keyword क्या है ये question में दिया होता है question के keyword को पकड़के ही मेरे दिमाग में उससे सम्दित content generate होता है अब ये content तो आ गया भई लेकिन ये 6 points है इनको arrange कैसे किया जाए कौन सा point जादा important है जिसको उपर लिखा जाए जिसको जादा discussion जिसपे किया जाए कौन सा point थोड़ा कम important है जिसको एक passing by reference दे दिया जाए ये सब आपके second point का part है यानि arrangement of content अब इस arrangement of content के दौरान आपको ज़रूरी है time का ध्यान रखना time जो है आपके पास रहता है 7 से 8 minute per question इससे जादा time अलोट करेंगे तो बाद के question को आप sufficient time नहीं दे पाएंगे उससे आपके बाद के questions compromise हो सकते है इसके बाद ये है सबसे important point ये है content is more important than its length content को भारी रखिए answer को लंबा और भारी बनाने से कोई मतलम नहीं है अगर वो 200 words की मांग कर रहा है question तो आप कोशिश करें 170 से 180 में ही निप्टा दें लेकिन उस 170 से 180 में इतना अच्छा content दें कि वहीं पर आपको बहुत अच्छे marks मिल सकें इससे ये फायदा भी होगा कि यहाँ पर आप हर एक question के 20 जो word है वो बचा पाएंगे उससे आप कुछ number of seconds बचा पाएंगे ये जब सभी answers के आप add up करेंगे तो paper के end में आपके पास एक से दो question करने का extra time बचेगा इस extra time में आप ये दोनों question भी अच्छे से attempt कर पाएंगे तो इसी approach के साथ आप आगे बढ़ें फिर उसके बाद जानते हम fundamentals को देखिए सबसे जरूरी है question समझना question आप कैसे समझेंगे उसके keyword को पकड़के keyword क्या होता है भई keyword होता है question में दिये गए कुछ ऐसे words जिससे ही पूरा question किस तरीके से approach करना है ये तैकी आ जाता है जैसे critically analyze, discuss, elaborate ऐसे ही आता है comment, elucidate, critically discuss तो ये सब जो हैं इनकी different approaches हैं अगर पाँच अलग-अलग तरीके के keyword हैं तो उसमें पाँच अलग-अलग तरीके के answer बन सकते हैं और इसी तरीके से आपको move on करना चाहिए हर एक question का keyword पकड़ें और उस keyword के अनुसार ही अपने answer को ढालें उस अनुसार ही अपना answer त्यार करें अब बात करते हैं answer की तो देखिए आंसर में सबसे शुरू करते हैं सबसे पहली चीज होती introduction एक जलक है कि वह answer में क्या कहने जा रहा हूँ एक teaser है तो इसमें आप क्या करते हैं इसमें आप generally definition से start कर सकते हैं या क्या अभी आज के दौर में क्या scenario चल रहा है या फिर अगर आपको कोई sun की bridge स्थापित कर देता है अगर आपके पास bridge होगा तो आप इस कोने से इस कोने तक आसानी से जा पाएंगे इसी तरीके से examiner जब आपका answer पढ़ेगा तो वह introduction से body पे और body से conclusion पे आसानी से जा पाए इसी लिए हम यह bridge है यह establish करते हैं तो यह body हो गई अब जो body है यह आपका है working area यहाँ पे अपनी सारी creativity दिखाईए यहाँ पे अपना content भरिए यहाँ पे evidence दीजिए case को लड़िए उसको जीतिए अपने answer को भारी बनाईए यह evidence क्या है यह है facts, reports, judgments census के data, map या flow charts और भी चीज हो सकती है जैसे कि case studies आप के पास अगर कोई हो for example अगर आपको education के field में कोई question आए उसमें case study लिखनी हो तो आप केरिला का mention कर सकते हैं अगर आपको किसी और चीज में mention करना हो health के perspective में mention करना हो तो आप किसी essay state का नाम mention कर सकते हैं जिसने हाल ही में health के field में बहुत ही अच्छे results दिये हो यह हो जाती हैं आपकी case studies इससे भी आपको extra point मिल जाते हैं अपने answer में finally उसके बाद आता है conclusion यह है मेरा question को end करना question को जब भी end करें तो यह समझ लीजिए कि आपको balanced रहना है ना तो आपको बनना है आलोचक ना आपको बनना है समर्थक भी आपको बनना है administrator एक administrator जो है वो middle path choose करता है ना वो इस तरफ जुकता है ना वो इस तरफ जुकता है वो इसके कुछ अच्छाईयां लेके इसकी कुछ अच्छाईयां लेके अपनी finally खुद की strategy prepare करता है तो आपको conclusion में यही करना है कोशिश हम यही करते हैं कि हम balanced रहें हम सकारात्मक रहें optimistic रहें और finally एक solution के साथ ही अपना answer end करें तो यह जो है आपकी problem solving approach को दरसाता है अगर आप में problem solving approach है तो examiner आपको extra marks देने पर मजबूर हो जाता है क्योंकि आप जो exam दे रहे हैं वो है एड्मिनिस्टेटर के लिए जब आप एड्मिनिस्टेटर के लिए exam में appear हो रहे हैं तो आपके पास एक problem solving approach होना बहुत ज़रूरी है अब आती है answer लिखने की बारी answer दो तरीके से लिखा जा सकता है एक है paragraphs में वो कुछ इस तरीके से दिखेगा ये हो गया आपका introduction ये हो गई body और ये हो गया conclusion एक है point format में ये आपका दिखेगा कुछ इस तरीके से ये introduction हो गया ये body के points हो गया और ये conclusion हो गया दोनों ही approaches बिलकुल सही है किसी में कोई भी बुरा ही नहीं है बस दोनों को जो भी आप adopt करें उस दोरान एक चीज का ध्यान रखें अगर ये paragraph वाली approach आप adopt करते हैं तो एक data flow बना के रखें data flow क्या है data flow है पहले शब्द से आखरी शब्द तक जानने में जब examiner आपका answer पड़े तो उसको एक single piece लगे एक पूरा एक single टुकड़ा लगे ऐसा नहीं है कि बहुत सारे छोटे छोटे चोटे टुकड़े जो हैं रखे हुए यहाँ वहाँ तो इससे क्या है examiner शुरू से लेकर last word तक आराम से बहता चला जाएगा इसको कहते हैं data flow अब बात आती है भाई ये बनता कैसे है ये बनता है कुछ words के तुरू जैसे कि moreover however also further इसके अतरिक थाला की इस तरीके के शब्द लिखके आप पुराने statement और इस वाले statement में connect establish कर सकते हैं अब अगर आप point form अपनाते हैं तो ध्यान रखेगा इसमें subheading जरूर दीजिए subheading देने से आपका answer पढ़ना बहुत आसान हो जाता है answer well structured लगता है ऐसा लगता है अच्छे से organized answer है और आसानी से उसमें marks मिल सकते हैं ये जो subheading बनाएं ये question के ही जो demand है उसको meet करने के लिए बनाएं for example question आप से बोल रहा है evolution लिखो question आप से बोल रहा है कि आप उसके impact लिखो तो आप अपना पहला जो है वो evolution को दें और दूसरा जो subheading है वो बनाए impact को फिर इसके अंदर का content भरें ध्यान आपको ये रखना है अगर ये वाली approach भी अपनाई जाए तो भी intro और conclusion पे miss ना करें वो जरूर दें आई ये अब शुरू करते हैं हमारा 2014 वर्ष का GS3 का paper जो पहला question है वो कहता है कि भाई आम तोर पे जो countries हैं उनमें जो development जो shift आता है वो इस तरीके से आता है सबसे पहले agriculture फिर industry और उसके बाद वो जाती है service sector पर भाई इंडिया में कुछ अलग हुआ है इंडिया में जो है directly जो economy shift हुई है वो agriculture से shift होके service पर पहुँच गई है तो इसके क्या reasons हो सकते हैं दूसरी बात क्या इंडिया अपने industrial sector को ignore करके मतलब एक बिना strong industrial base के एक developed country बन सकती है तो ये दो part को आपको address करना है तो देखिए कोई इसमें keyword नहीं है फिलाल अगर मैं question को तोड़ूं तो ये दो हिस्सों में तूटके मेरे सामने आता है पहला है कि बहई generally क्या trend follow होता है agriculture से industry इंडिया से service पर इंडिया ने थोड़ा change कर दी चीज़ को इंडिया ने क्या agriculture से directly jump कर दिया service पे उसने industry को छोड़ दिया तो ऐसा क्यूं हुआ क्या reasons है इतना growth के और क्या इस चीज़ के छूटे छूटे ही इंडिया डेवलप्नेशन बनने के सोच सकता है इन दोनों बाते को आपको address करना है अप्रोच आपकी ये रहीगी कि शुरुवात में trend बताएं कि भई usual trend क्या होता है और इंडिया ने क्या अपनाया फिर आप जाएं body पे body में आप लिखें जो ये trend इंडिया ने अपनाया है इसका क्या reason है फिर उसके बाद आप ये बताएं क्या इंडिया developed बन सकती है बिना strong industrial base के और एक positive सकारात्मक note page को end करें solution oriented approach के साथ मतलब एक solution भी आप दें इसका हल निकालें कि भई अगर इंडिया ने ऐसा ऐसा किया तो फिर आगे हमारे लिए बहुत जो है bright future wait कर रहा है इस तरीके से आप approach अपनी adopt करें देखी answer में क्या किया है मैंने शुरुवात में बताया है कि जो proper path एक economy follow करती है developing country अगर कोई भी हो तो वो क्या होता है agriculture से manufacturing यानि industry उसके बाद service ये क्या होता है ये gradual diversification में help करता है धीरे धीरे diversify होती है आपकी जो industry है जो economy है लेकिन लेकिन इंडिया ने क्या किया इंडिया ने leapfrog कर दिया मतलब industry के उपर से कूद के टरकली वो service से पहुँच गई agriculture से तो अब मैंने बताये इसके reasons देखिए मैंने या पर इस statement पे चोड़ा कि इंडिया ऐसे कूद गई अब आपने आगे बताये क्यों कूदी क्या reasons से तो ये एक bridge establish हो गया जिसकी हम शुरुआत में बात कर रहे थे एक connect establish हो गया तो देखिए सबसे पहले तो क्या है reasons से boost in service sector तो boost in service sector क्यों आया सबसे पहले तो economic reforms जो आए 1991 में LPG reforms आए तो वो merge हो गए IT revolution के साथ economy expand हो रही थी, economy diversify हो रही थी, liberal हो रही थी globalize हो रही थी, साथ में IT पे भी focus बढ़ता जा रहा था तो इसी वज़ाए से 1991 के बाद क्या हुआ, emphasis बढ़ गया और ऐसी policy बनने लगी जो हमारे IT sector को globalization आया, तो उसकी वज़े से भई जो jobs हैं धीरे धीरे shift हो गई service sector की वज़े से service sector की तरफ क्या है, basically अगर globally कोई trend follow होता है, तो धीरे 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 करके penetrate होता है countries में तो globally IT में उस समय boom था, IT में boom था, वो धीरे धीरे इंडिया में भी आने लगा तो job जो हैं वो भी shift होने लगी service sector की तरफ फिर मैं बात करता हूँ, liberalization पे economy खुली, liberalize हुई तो इस वज़े से investment आने के chances बढ़ गए हमारे पास धीरे धीरे skilled labor की अच्छी खासी availability हो गई अच्छी मातरा में stock जमा हो गया जो की कम cost पे काम करने को तयार थे तो इस वज़े से भार जो भी company हमको देख रही थी उनके लिए ये और अच्छी opportunity हो गई और उसी समय जो service sector था globally वो rise पे था तो भार की विदेशी कंपनियों ने देखा तो उनको यहाँ पे cheap labor available हो गया skilled labor वो भी उन लोगों के लिए अच्छी opportunity बन गई हम लोगों के लिए employment में विर्धी हुई तो इस वज़े से service sector एकदम से boom पे आ गया अगला मैंने point लिया industrial sector क्यों पीछे रहे गया देखिए मैंने question को दो तरीके से तोड़ के समझाए क्योंकि इंडिया जो है ये क्यों पीछे रहे गया तो देखिए इंडिया जो सेक्टर है इसलिए एक setback पे था क्योंकि कोई भी industrial policy उस समय नहीं थी 1980 से बात की जाया अगर 2011 तक कोई भी dedicated industrial policy मौजूद नहीं थी उसके बाद अगर बात करें disinvestment की तो disinvestment बढ़ते चले गए जिस वजह से भी manufacturing सेक्टर ने एक setback face किया धीरे से क्या हुआ वहाँ पे restrictions लगने शुरू हो गए और शुरुवात में तो आप समझेंगे कि 1980 से के आसपास बहुत जबरदस restrictions थे तो foreign investment नहीं आ पाता था अगर investment नहीं आएगा तो capital development नहीं होगा employment generation नहीं होगा ये सब चीजें नहीं हो रही थी इस वजह से एक setback आया इसको कोई खास steps नहीं लिए गए private industries को promote करने के लिए power और transportation जो backbone की तरह काम करते हैं infrastructure में उन्होंने भी badly suffer गिया इस वजह से क्यूंकि इसके बाकी limbs जो हैं वो badly suffer कर रहे थे industrial sector ने as a sector completely एक setback face किया तो जो service sector है वो तो आगे बढ़ रहा था industrial sector पीछे रह रहा था तो इसलिए इंडिया में एकदम से service का भूम आया और industrial sector को एकदम से leapfrog कर दिया गया तो ये आपने answer के दो पहलूओं को समझाया अब आपका अगला पार्ट है क्या इंडिया एक developed country बन सकती है अगर वो अपने industrial base पे आज भी ध्यान ना दे तो तो भई ये संभव नहीं है इंडिस्ट्री तो backbone होती है तो बस उसी को अपन को explain करना है देखिए इंडिया however cannot turn into a developed country बिना industrial base के cannot ठीक है तो अब अपनने यहाँ पे तीन sectors को ले लिया तीनों का जिक्र किया है पहले बात agriculture sector भई ये करीब 15% of GDP contribute करता है लेकिन सबसे जादा employment यही generate करता है इंडिया में around 50% लेकिन यहाँ पे दिक्कत यह है कि disguised employment बहुत है disguised employment क्या होता है यह ऐसा employment है समझ लीजे एक खेत है जहाँ पे दो आदमियों के काम करने से ही यहाँ पे अगर 100 kilo चावल प्रड्यूस होते हैं अब आप वहीं पे समझे लेकिन उसी खेत में करीब 8 लोग काम कर रहे हैं और फिर भे 100 kilo चावली प्रड्यूस कर रहे हैं तो आप समझे दो लोग अगर 100 kilo कर सकते हैं तो यह 6 लोग फालतू में जवर्दस्ती वहाँ बैठे हैं तो employment में तो घुसे हुए हैं लेकिन उनका कोई productivity नहीं है तो इस तरीके के employment को कहते हैं डिस्काइज इंप्लॉइमेंट एगरिकल्चर में यही है एक खेत में एक फील्ड में बहुत सारे लोग involved हैं productivity नहीं बढ़ रही है बस वो लोग यह दिखा रहे हैं कि हम लोग employed है तो यह disguised employment का एक जो है negative point है तो यह obstacle की तरह काम करेगा developed country बनने में service sector की बात करें service sector हलाकि 50% से ज़्यादा share रखता है GDP में लेकिन बहुत कम labor force एब्जॉर कर पाता है क्यों? क्योंकि service sector में आने के लिए आपको skills आनी चाहिए आपको IT की knowledge होनी चाहिए आपको communication की knowledge होनी चाहिए इंडिया में बहुत जादा population है जो unorganized sector में है जिसके पास इतनी skills नहीं है अब हमारे schemes आई हैं जो skill develop करा रही है पर पहले ऐसी schemes नहीं थी जो skill development पे focus करें जो लोगों को skillful बनाएं उनको उस तरीके से आगे बढ़ाएं तो इसी लिए skill की कमी होने के कारण कम labor force ऐसी है जो यहाँ पे absorb हो पाती है हाला कि GDP में इसका share अच्छा है पर employment नहीं देती है तो फिर कहां जाएं भाई देखो agriculture जो है employment दे रहा है पर GDP में share नहीं दे रहा productivity कम है productivity तो है इसकी ज़्यादा लेकिन इंडिया में इतनी population है तो अगर आप सब को employment नहीं दोगे तो demographic dividend क्या होगा हमारे तो इसलिए एक रास्ता बसता है वो है आपका manufacturing sector वो है आपका industrial sector तो इसलिए जरूरी है हमको industrial sector पे जाने के लिए अभी इंडिया की बहुत ज़्यादा import dependence है आप लोगों को पता है बहुत heavy import dependence है हम लोगों की तो हम लोगों का trade deficit बढ़ता चला जा रहा है क्यों क्योंकि हम import तो कर रहे हैं इस ratio में लेकिन export कर रहे हैं सिर्फ एक में तो समझे क्या होगा वो एक complement की तरह काम करेगा agriculture sector के लिए और service के लिए भी और इन दोनों को ही आगे-ागे होके बढ़ाएगा finally मैंने conclude किया इसको कि अगर developed बनना है आपको तो road has to pass through the strong industrial base वो आपकी जो road होगी वो यहाँ से pass होनी ही चाहिए मैंने इसके एक दो solution दे दिये कि concept of SEZs या foreign investment को बढ़ा हो domestic manufacturing sector में अगर यह सब चीज़े बढ़ेंगी तो अपने आप वो encourage होगा अपने आप आगे बढ़ेगा और इस तरीके से यह जो industrial sector है यह भी इंडिया के लिए बहुत important साबित होगा आई अगले question को देखते हैं अगला question है demographic dividends related यह term क्या है यह term basically वो है working population जो है इंडिया की जो आज के समय में काम करके कुछ productivity generate कर सकती है उसको हम कहते demographic dividend इंडिया के पास अच्छी बात यह है कि बहुत जबरदस demographic dividend है लेकिन हम लोगों के पास problem यह है कि हम उसको jobs नहीं दे पा रहे employability की problem है आज भी बेरोजगारी बहुत ज़ादा है तो वो कह रहा है जो यह है कम कहां पे है जो कमी छूट रही है कहां पे miss कर रहे हैं और where will the jobs that इंडिया desperately needs यह कहां से आएंगी ऐसी job जो इंडिया को अभी चाहिए कहां से आएंगी और हम कहां पे पीछे हैं कहां पे हम lag कर रहे हैं इसमें जो है keyword है हमारा explain तो explain मतलब जो यह पूरी scenario दिया है कि वही हमारे पास demographic dividend तो अच्छा है लेकिन जो है बेरोजगारी भी अच्छी है काफी जादा है तो हम कहां पे miss कर रहे हैं और यह कहां से jobs हमारी generate होनी चाहिए तो इस पूरी चीज़ को एक detailed discussions के तोर पे समझाए फिर उसके बाद अगर question को आप तोड़ के देखें तो देखिए इंडिया question कह रहा है और कहां से ऐसी jobs आनी चाहिए अप्रोच इसमें ये रहेगी कि हम लोग तो भई शुरू मैं करता हूँ यहां पे demographic dividend के बारे में बताते हुए क्या होता है ये इसके होने के बावजूत इंडिया क्या problems face कर रहा है body में हम लोग आते हैं बताता हूँ मैं इंडिया क्यों पीछे रहे गया और कौन से वो areas है कौन से वो spheres हैं जहां पे मुझे आज focus करने की ज़रूरत है तो इस तरीके से मैं अपने answer structure की approach त्यार करता हूँ देखिए मैंने किया क्या है यहां पे मैंने demographic dividend की definition तो बताई है लेकिन United Nation Population Fund के अनुसार तो यह जो एक fund है उसके अनुसार demographic dividend क्या है यह वो economic growth potential है जो कैसे पैदा होता है जब population age structure shift होता है और कहा shift होता है वो होता है working age population की तरफ यानि कि जो आपके पूरी population में जो working वाली population है वो आपका demographic dividend है वही आपको सारे benefits देगी आज के समय में जब वो higher होता है as compared to non working age population तो यह आपका demographic dividend कहलाता है यह है इस United Nation Population Fund की definition अगर आपको याद रहे तो well and good वरना आप बहुत आसानी से एक अपनी definition बना के भी यहाँ पे लिख सकते हैं finally फिर मैंने लिखाए कि इंडिया का impressive demographic dividend है लेकिन यहाँ पे challenges है employability की यह वरिसम है अभी employment ratio हमारा कम है तो कौन से aspects हैं जहाँ पे इंडिया भी miss कर रहा है सबसे पहला हमारा education system एक व्यक्ति को आप एक जो human resource के तोर पे एक अच्छा human resource के तोर पे कब बना पाओ जब उसके शिक्षा अच्छी मिली हो जब शिक्षा अच्छी प्राप्त हो सबसे शुरुआत होती है education system से हमारा education system ही पूरी तरह structurized नहीं है अच्छे से systemized नहीं है उसके बाद quality अच्छी नहीं है school में जो education है एक report आई है acer की report उसके अनुसार जो की एक प्रथम NGO है वो कराता है इस report को और ये rural areas में होती है इसके अनुसार भाई enrollment तो high है school में मतलब आतो रहे हैं एक class में 20 बच्चे at over 96% लेकिन वहां से लोग learn नहीं कर रहे हैं जो 20 बच्चे आ रहे हैं उसमें से सर्फ 4 बच्चे सीख रहे हैं 16 बच्चे सिर्फ यूहीं आ रहे हैं midday meal और ऐसी schemes के चलते तो ये जो है ये enrollment तो बढ़ा रहा है लेकिन quality नहीं बढ़ा रहा और और उसके बाद दूसरी बात आप पकड़ें तो after 3 years study ने reveal किया कि 60% बच्चे जो हैं वो अभी भी पढ़ नहीं सकते और सिर्फ क्या पढ़ सकते हैं first name अपना और ये आज से 4 साल पहले 54% था तो देखिए अभी जो है स्तिती और कराब हो गई है पहले अगर 54% बच्चे अपना सिर्फ आगे का नाम ही पढ़ पाते थे स्कूल में जाने के बावजूद तो आज वो चीज 60% हो गई है तो मतलब कंडिशन और जादा गंभीर हो रही है उसके बाद स्कूल की बात हो गई है अब देखिए higher education की बात यहां भी बहुत अच्छा नहीं है top 100 जो institute है विश्व भरके उसमें इंडिया में से कोई भी institute नहीं आता है यह बहुत ही गंभीर picture हमारे सामने प्रेजेंट करता है इतने IITs इतने IIMs हैं इंडिया में IISC बैंगलूरू में है लेकिन वो कहीं भी top 100 में fair नहीं करते दुनिया के उसके बाद हम लोग skill development में focus करते ही नहीं है आते आते बहुत सारे institute आते चले जा रहे हैं लेकिन quality वो भी provide नहीं कर रहे हैं low skilled employment होता है इस वज़े से क्योंकि आपके पास desired skill नहीं है disguised employment बढ़ रहा है आपने पढ़ा था पहले manufacturing sector की बात करें तो उसके पास potential है कि यह बहुत सारी workforce absorb कर सकता है और इस disguised unemployment को हटा सकता है लेकिन यह sector खुदी अभी अच्छे से काम नहीं कर रहा तो यह कहां से लोगों का absorb करेगा और हमारे देश में अब हाला की focus बढ़ रहा है पर यह point है कि focus कम दिया जाता है entrepreneurship development पे यह area है जहां पे अगर आप high focus देंगे तो आप अच्छे benefits आगे जाके reap कर सकते हैं in order to get the maximum out of India's demographic dividend the need of the hour is to increase employability आपको रोजगार बढ़ाना पड़ेगा तब ही आपका जो demographic dividend है आप कहते हैं कि बहुत अच्छा है इंडिया में उसका कोई फाइदा हो पाएगा काम करने के लिए labor तो है लेकिन उनके लिए काम नहीं है तो वो फालतू पड़े हैं unproductive works में involved हैं तो वो आपको बनाने पड़ेंगे ऐसे jobs आपको create करनी पड़ेंगी तो भई अगला point है इंडिया क्या चाहिए सबसे पहले manufacturing sector को boost मिले आगे बड़े वो तो इसके लिए जो make in India जैसे scheme हैं इनको और जादा जोर से चलाने की जरुवत है और जादा जोरो शोरो से चलाने की जरुवत है vocational training की जरुवत है skill development की जरुवत है vocational training क्या होती है देखिए ये एक ऐसी training है जो आपको दी जाए यही सोचके कि आप एक particular industry या particular sector में work करने जा रहे हैं for example अगर आपको कल को सिलाई machine की किसी factory में work करना है या सिलाई से related कोई काम करना है तो आपको मैं training दूँगा सिलाई की तो यह जो सिलाई की training है यही आपका पूरा vocational course की तरह काम करेगा समझाने का मतलब मेरा यह है यह मैंने आपको एक जामपल के तोर पे एक layman language में समझाया कि ऐसी training जो की industry को focus करके दी जाए वो vocational training होती है अगर हम यह जादा दें develop करें skills को बढ़ावा दें तो empowerment होगा हमारी working population का उन में जो है skills भी incorporate होगी तो यह जो है finally lead करेगा जादा भेहतर jobs में जादा लोग employ होगे, जादा income होगी देश का विकास होगा इसके लिए जो योजना है चल रही है प्रधान मंत्री, कौशल विकास योजना skill India mission, ऐसे और missions लागू करने, इनको अच्छे से implement करना ये ज़रूरत है अभी अगर हम growth of small and medium enterprise की बात करें, तो ये growth अभी अच्छी नहीं है इसकी growth पे हमको focus करने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी small and medium enterprise ऐसी enterprise है जो बहुत सारे लोगों को बहुत सारे workforce को absorb कर सकती है उसमें high labor force के requirement होती है और उसका access भी ज़्यादा होता है remote test area तक तो अगर आप ऐसी industries को बढ़ावा देंगे, तो यहाँ पे ज़्यादा लोग employ हो पाएंगे, धीरे धीरे अपने आप ही जो employability कम है, उसकी problem resolve हो पाएगी इसके लिए हमने मुदरा योजना जची scheme चला रखी हैं जिसमें हम आराम से loan देते हैं, पैसा देते हैं, finance उनका boost करते हैं, जिससे उनको किसी तरीके की obstacle कोई दिक्कत फेस ना करनी पड़े employment generation schemes हम लोग चला रहे हैं, प्रधान मंतरी employment generation programs, उसके बाद हमको जरूरत है FDI increase करने की इस sector में, हमको education sector को पूरा revamp करने की जरूरत है, education sector जो आपका है, वो ही आपकी नीव बनता है, अगर आप कल एक अच्छे human resource की तरह evolve होना चाहते हैं develop होना चाहते हैं, तो आपकी education उसमें बहुत बड़ा role play करती है, अगर आपको अच्छे education मिली है, तो आप एक productive human resource का काम कर सकते हैं तो इसलिए इसको revamp करना बहुत जरूरी है तो ये अपनने deal किया ये वाला question मैंने इसके बहुत अलगलग तरीकों से आपको बताया, हर एक पार्ट को अच्छे से deal किया, अगले question की तरफ बढ़ते हैं ये है APMC से related यानि की agricultural produce market committees क्रिशी उतपादन बाजार समीती, तो पूरा question इसी के around घूमता है question कह रहा है कि भाई जो APMC है ये setup हुए है state acts के अंदर लेकिन इन्होंने दो चीजें खराब की है क्या सबसे पहले तो नहोंने agriculture के development पे obstacle की भूमिकाने बाई है एक बाधा की तरह ये उभरे हैं और दूसरी बात इन्होंने food inflation भी cause किया है क्या इससे की prices बढ़ गए है लोगों के लिए मुश्किल हो गया खरीदना तो ये इनके दो जो है problems है तो इसी को आपको critically examine करना है जब बात आती है critically examine की तो देखिए इसमें critically एक अलग term जुड़ा हुआ है तो critically में आपको क्या है आपको बहुत great detail में एक बात को inspect करना है आपको उससे संबंदित सभी facts, सभी तथे वहाँ पे पेश करने है आपको properly evaluate करना है फिर आपको उसके good और bad aspects को देखते हुए अच्छे और बुरे चीज़ों को देखते हुए एक balanced note पे इसको खतम करना है इस तरीके से आप critically examine वाले questions को deal करते है जो भी आपका subject है उसको अच्छे से ध्यान से अंदर तक उसके तहर तक जाके उसको inspect करें यहाँ पे इस चीज़ को कैसे आप जादा जोड करेंगे अपने evidence के साथ अपने examples के साथ finally इस चीज़ के आपने अच्छे बताए और बुरे बताए लेकिन end में अच्छे बुरे की बाद नहीं end में हम लोग रहेंगे balanced तो यह आपकी approach रहती है जब critically examine वाले questions को आप deal करते है आए question को अपन देखते हैं एक बार question कह रहा है कि APMC ने एक तो agriculture के development में बहुत बड़ी बाधा का काम किया है और दूसरी बात इसने food inflation को भी बढ़ाया है इन दोनों बातों पर आपको deal करना है तो यही है question का break up देखिए APMC set up हो है state acts के अंदर लेकिन इन्होंने development रोका है agriculture का और food inflation को इन्होंने बढ़ाया है तो इस पर आपको बात करनी है अप्रोच आप की यह रहेगी आप शुरुआत में APMC के बारे में बताएंगे mention करेंगे कि यह ऐसा क्यों कहा जाता है ऐसा इस पर क्यों आरोप लगता है कि यह development को रोक रहा है फिर उसके बाद कैसे इस इस development को रोका यह बना दिया मैंने bridge उसके बाद आप बात करेंगे कि कैसे इसने food inflation को बढ़ा है finally आप एक cautious note पे end करेंगे एक सतर्क note पे end करेंगे कि भाई अगर ऐसा ही चलता रहा तो स्थिती अच्छी नहीं बनेंगे आगे इस तरीके से आप इस question को deal करेंगे देखे इस question में आगे बनने से पहले एक बात बहुत जरूरी है हम लोग background समझे यह जो APMC की बात कर रहे है क्या है कहां से evolve हुआ आज जिस form में है यह वो कैसे है और वैसे मैं आपको बताओ यह question आया था यह इस वज़े से आया था कि उस समय 2013 में एक model APMC act लाय गया था center द्वारा तो इस जो act है इसी के चलते यह current affairs से आया हुआ question है पर यह act को आप तब समझेंगे जब इस से पीछे के जुड़े background को समझेंगे तो एक बार आईए हम लोग कोशिश करते हैं background को समझने की तो आप यह देखिए भाई यह कहानी शुरू हुई है agriculture से जो agriculture है वो है आपका state का subject आपको यह बात मालूम है state list में है यह तो इस वज़े से क्या है इस वज़े से यह बात आती है 1950 के आसपास की जादर तर जो states हैं उन्होंने अपना जो है APMC Act लागू किया APMC Act जो है वो लागू किया अब यह APMC Act क्या है APMC होता क्या है तो देखिए इसमें कुछ नहीं है आपको आसान भाषा में समझाने कोशिश करता हूँ मान लीजिए यह हमारा एक state है कोई भी तो इस state को क्या छोटे-छोटे हिस्सों में बाटा गया इस तरीके से हमने इस state को छोटे हिस्सों में बाट दिया अब देखिए यह जो है हिस्से हर एक हिस्से को हमने बोला एक Market Committee या फिर मैं कहूँ तो बाजार समिती तो इस आपने हिस्से को बोला Market Committee अब भई इस agent को क्या काम है इस agent को बोला गया कि आपको हम दे रहे हैं दुकान पहली बात और दूसरी बात आपको हम दे रहे हैं license आप इस area में अपनी दुकान चलाईए इस दुकान पर होगा क्या अब एक देखिए farmer है और एक buyer है बायर जैसे क्या होगई बहुत बड़ी कोई आटे की चक्की की मिल हो या फिर कोई वीट की मिल हो मतलब इस तरीके की जो मिल है वो होगी बायर farmer होगा किसान जो हमारा उसको produce करता है तो ये दोनों के दोनों इस दुकान तकाएंगे और दोनों यहां से सामान खरी देंगे ये जो सामान farmer लाएगा इस सामान का होगा auction और auction करने के बाद जो भी price तै की गई जो price सही हुई वो ये buyer दे देगा farmer को और ये आदमी थोड़े से अपने commission काट लेगा ये basically concept है APMC का अब देखिए अगर वाल लीजे ये वही अपन बनाते हैं state को मैंने divide किया छोटे हिस्सों में छोटे markets में हर एक को एक market committee या बाजार समिती कह दिया अब अगर कोई farmer है इस particular area से belong करता है अगर इस area को अपन A बोलें ये A area से belong करता है तो जो भी यहाँ पे इसने produce किया है वो यहाँ पे लाना पड़ेगा लेकिन ये जो produce किया है ये कुछ notified products ही है और इन notified products में ही deal होती है तो ये notified products हैं ये इसको लाने पड़ेंगे यहाँ पे एक दुकान बनी हुई है दुकान में बैठा है commission का agent तो भाई यहाँ पर किसान अपना प्रडियूस लेके आया, बायर भी उसी समय आया, जो कि राइस मिल हो सकती है, या फिर आटे की मिल हो सकती है, उसने वहाँ पर लगाई बिड्स, जो भी एक अच्छी बिड्स होगी, उस फेर प्राइस पर फार्मर का सामान बिग गया, फार परिशानिया देख रहे हैं, वो सब उफर के आती है, फार्मर को यह प्राइस नहीं मिलती है, तो भाई सेंटर ने कहा, यह जो APMC Act हैं, इसमें बहुत सारे दिक्कत हैं, तो क्यों ना हम इसको अच्छा करके एक Model APMC Act लाएं, यह बात है, 2013 के आस पास कि इसी वज़े से आज यह Question आपको देखने को मिलता है, यह इसका Background था, 1950 से शुरू करके, आज जो है, वो Model APMC Act लाएं, लेकिन फिर वही दिक्कत हैं, इसमें भी बहुत सारे Constraints हैं, Problems हैं, तो APMC as a Model बहुत सारे Loophole से जूजता रहता है, अब आईए एक Background के साथ, हम शुरू करते हैं अपने Question को, दिखिए मैंने जो Introduction लिया, इसमें APMC के बारे में बताया है, यह एक Act 2003 उसके तहट आया है, जो अपने बोला Model वाला Act, उसमें describe किया आगया है कि वह यह Statutory Authority है, और State बनाएगी, बनाएगी for the Trading Purposes किसमें, Agriculture में, Horticulture में, Life Stocks में, यह जो APMC हैं, यह State Act के अंदर बनते हैं, अब यह अपने बात कर ली, तो यह क्या एक Agro Marketing System जो है, उसको efficient बनाने के लिए आते हैं, इसका basically aim रहता है कि आप जो middleman है, उसका role खतम करो, और दूसरी बात, farmer को जो है, सही price दिलाओ, farmer को सही price मिले, हलाकि यह दोनों ही चीज़े अब नहीं हो पा रही है, आज की APMC Act में, देखिए तो और दूसरा इसका जो aim है, वो agro processing को बढ़ाना है, export बढ़ें, लेकिन ऐसे जो APMC हैं, यह हलाकि कहे जाते हैं, इन पर जो आरोब लगते हैं कि यह development को रोक रहे है agriculture के, और food inflation को बढ़ा रहे हैं, तो वो कैसे, अब देखिए मैंने इस जो answer है, इसको दो हिस्स of agriculture को कैसे रोक रहा है, यह पहली बात तो expansion नहीं करने देता, marketing facilities का, एक area में है, वहाँ जाके आप बेचो, आपको surprise मिलेगा, आ जाएगा, लेकिन ज़रूरी है, आप expand करो, आप उसकी accessibility बढ़ा हो, वो यहाँ पे कहीं mention नहीं है, उस बात का, improvement नहीं हो रहा है, जो information communication है, market का उसमें, कहीं से भी improve नहीं हो रहा है, उसमें कैसी भी करके बढ़ाती नहीं हो रही है, small producers आज भी link नहीं हो पा रहे है, marketing channels से, तो उनको middleman का सहरा लेना ही पड़ता है, अपना product बेचने के लिए, अगर वो small farmer है, और वो market तक नहीं पहुँच पारा directly, तो middleman को देता है, वो अपनी commission खाएगा, फिर वो market तक पहुचाएगा, आपको अपने आपी जो price है, वो inflated मिलेंगे, इसके पास पैसा कम आएगा, क्योंकि इसके पास बहुत कम actual जो दाम आया है, उसका आया है, तो इस वज़े से ये अपने जो agricultural operations है, उसको बढ़ा नहीं पाएगा, इस वज़ में, farmer खुदी नहीं जाना चाहरा है आजकल APMC में, और act ने क्या किया है, cultivation कुछ crops का इतना जादा कर दिया है, कि भले ही वो उस जमीन के लिए नहीं बने हो, भले ही वो suitable नहीं हो उस जमीन पे उगने के लिए, लेकिन फिर भी वो उगाय जा रहा है उनकी high commercial values से, कि मेरे को जाम अच्छा मिलेगा, तो मैं यहाँ पे यह वाला product उगा लेता हूँ, लेकिन यह पूरे overall जो agriculture की growth है, उसको रोकता है, यह land को आपके less fertile बनाता है, जो अगर वहाँ पे मान लीजे, गेह हो उगना चाहिए और आप rice उगा रहे हैं, क्योंकि rice की आजकल value अच्छी है market में तो यह आपके soil को परिशान करेगा, यह आपको परिशान करेगा, यह पूरे agriculture को परिशान करेगा, अब उसके बाद मैंने दूसरा angle लिया, inflation कैसे इससे बढ़ता है, तो देखिए APMC Act जो है, specify करता है, purchase और sale करो, agriculture commodities, कहाँ पे government के regulated mondays, जो अपने मंडी की बात की थी, however, ले हां तक ले जाना पड़ेगा, transport करना पड़ेगा, handle करना पड़ेगा, कुछ perishable items होंगे, जो खराब होने वाले हैं, वो खराब हो जाएंगे रस्ते में, commission देनी पड़ेंगे agents को, मंडी में tax देने पड़ेंगे, तो देखिए अपने आप जो final price होगी, अगर 10 रुपे थी त और दूसरी बात क्या है, farmer को लगातार कम price मिलता है, मतलब उसको सही price मिलना चाहिए, उसको actual price नहीं मिलता, बीच में इतने tax wax लग के भी, end में जो उसको price में उसका सामान बिकता है, वो सही नहीं है, इस वज़े से discourage हो जाता है और कई बार क्या होता है, इसी discouragement के चलते, वो अगली बार अपना product market तक लेके नहीं जाता है और उसको कहीं warehouse में या कहीं पे उसको पटक देता है cold storage में, तो वो stockpile हो जाता है, तो market में demand के अनुसार supply नहीं आती, फिर से inflation बढ़ जाता है, अगर MSP regime की बात करें अपन, तो देखिए, जो MSP regime है, वो basically उन crops के उत्पा है, अगर आपका market में नहीं बिका, तो कम से कम इस दाम पे सरकार आप से खरीद लेगी, तो अगर उस पे MSP declared नहीं है, तो वो farmer उगाने से डरता है, कि अगर market में नहीं बिका, तो इसके मेरे को सरकार भी नहीं दे पाएगी, तो इसलिए मैं वो product उगाऊं, जिस पे MSP declared है, तो इस वज़े से भी क्या होता है, आपके जो बहुत सारे जो आपके diversified crops होने चाहिए, उनको छोड़के कुछ ही limited number of crops ही उगाए जाते हैं, भले ही वो जमीन suitable हो, उसके लिए ना हो, लेकिन वहाँ वही उगाए जाते हैं, ये भी आपका inflation को बढ़ा देता है, क्योंकि जो जो भी crops का उतपाद नहीं हो रहा है, obviously उनकी demand कम हो रही है, मतलब supply कम हो रही है, लेकिन demand तो उनकी उतनी है, अब demand उतनी है, supply कम है, mismatch हो रहा है, तो obviously inflation बढ़ेगा, तो ये आपने factors लिए दो area में इसको अच्छे से तोड़ा समझाया, फिर उसके बाद अपने conclude किया, इसी cannot help the scenario for farmers turn bright, अच्छा नहीं हुआ है farmers के लिए, और अभी भी बहुत सारे concerns है, जहां पर आपको, उनको address करने की ज़रूरत है, जितना जल्दी हो सके, जिससे की farmers, जो है, best price fetch कर सकें, अपने produce का, और farmer अगर तरक्के करेगा, तो हमारा देश तरक्की करेगा, तो इस तरीके से no form of credit organization will be suitable, except cooperative societies, All India Rural Credit Survey का ये statement है, तो इसका मतलब है, cooperative societies को छोड़ कर, ये जो रिन संघटन है, इनको छोड़ कर, अगर आप कोई और तरीके का financial institution लाना चाहें, तो वो नहीं संभव रहेगा, village में, इसी statement को अपना जो foundation, अपना background रखते हुए, आपको बताना है, हमारे दे क्या दिक्कते हैं, और क्यों financial institution जो है, वो agriculture finance में बहुत आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, क्या दिक्कत फेस करते हैं, क्या technology इन सब चीज़ों को सुधार सकती है, बस आपको ये चीज़ पे deal करना है, तो आपके answer के question के आपके तीन हिस्से बनेंगे, तो आपके answer के भी तीन हिस्से बनेंगे, और तीन subheadings में हम लोग इसको समझाएंगे, question है discuss के बारे में, तो discuss मतलब आपको exhaustive होना है, आपको विस्तार में बताना है, लेकिन सटीक रहना है, ऐसा नहीं अपने mark से भठके हैं आप, और दूसरी बात ये है, आपको statement को अपने मजबूती देनी है, और मजबूती आप कैसे दे पाएंगे, आप दे पाएंगे examples के साथ, तो उधारन दीजिए, उससे मजबूती दीजिए, question को देखे तोड़ते हैं, तो वो कह रहा है, सिर्फ cooperative society ही चलेंगी गाउं में as credit organization, तो इसी बिना पे आपको बताना है, कि agricultural finance की क्या परिश्थितिया भारत में, उसके बाद क्या दिक्कते face करता है, financial institutes क्या दिक्कते face करते हैं, क्या technology इन सबको सुधार सकती है, client तक better पहुँच सकती है, अप्रोच में सबसे पहले बताएं, जो रिन संगठन हैं, ये cooperative societies हैं, ये हैं क्या, किस तरीके से village में useful हो सकती हैं, बहुत एक छोटा स mention दीजिए इसका, क्योंकि ये आपके question का main part नहीं है, village को क्यों चाहिए cooperative society, इसको अच्छे से बताएं, constraint challenges को अच्छे से बताएं, role of technology को, देखिए question तीन बाते पूछ रहा था, मैंने तीनों बाते address कर दी, आपके body में कम से कम ये तीन parts होने चाहिए, तो आपके जो marks का division ह है, वो आपको अच्छे से marks अलोट होंगे तीनों में, introduction में देखिए मैंने लिखा, essay banks, जो manage और organize होते हैं, एक basic principle के दवारा, basic principle क्या है, cooperate करो, एक दूसरे को help करो, खुद की help करो, उन सब को cooperative societies कहा जाता है, generally ये एक rule पे पूरे तरह function करते हैं, एक आदमी, एक vote, उसके बा आपस में जो भी member से उनको help करें, जिससे हमारी खुद की help हो, also in the village, no other form of credit organization will be suitable, except the cooperative societies, अगर ये cooperative society बनी, तो ये चलेंगी, और कोई फिनांस मेकानिजम डेवलप करेंगे, तो वो नहीं चल पाएगा, अब आएं भाई, गाओं को ये चाहिए क्यों, देखिए, ज़्यादा हुआ, तो उनके पास कुछ नहीं बचता दुबारा invest करने के लिए, तो इसलिए उनको ऐसी cooperative societies की बहुत ज़रूरत है, उनके पास कोई collateral नहीं होता, कोई जमीन जायदाद नहीं है, कोई सोना चांद ही नहीं है, जिससे वो money lender के पास रख सकें, और उससे वो पैसा ले सकें, तो cooperative societies उनको पैसा देने में भी मदद कर सकती है, अगर by chance उनने ऐसा किया, तो वो एक debt trap में फच जाते हैं, money lender को उसके पूरा interest नहीं दे पाते, वो फिर उसकी जमीन हडप लेता है, वो अपने ही land पे एक, जो है, एक मतलब आपका किरायदार के भाती काम करता है, अगर मैं बोलू, credit from non-institutional sources, तो जो है, वो generally unproductive areas में divert हो जाता है, तो इसलिए आपको cooperative society चाहिए, जो track रखे कि क्या सही जगे जा रहा है, knowledge ही नहीं है लोगों को, education awareness नहीं है कि cooperative society होती क्या है, तो पैसा इस से कैसे लें, हलाकि उनको आसानी से मिल सकता है, लेकिन उनको पता ही नहीं को किसी formal source के जरिए, तो cooperative society अगर बनेंगी, तो ऐसी स्तिती में वो अच्छा मदद करेंगी, thus cooperative credit institution were evolved with this objective, दो objective रखे गए, सबसे पहला objective था कि जो fraudulent practices हैं, जो कि लोगों को चूना लगाते हैं, वानि लेंडर्स, वो practices खतम करें, और दूसरी बात, enable करें, credit का access, एक reasonable interest rate पे, मतलब जो किसान वापिस दे सके, ऐसे नहीं कि 50% interest rate लिया जा रहा है, वहाई च्छ, 7, 8, 9% interest rate पे लोन दे सकें, और उस credit का जिससे की farmer अच्छे से इस्तमाल कर सके, finally वो return भी कर सके, अब देखिए क्या challenges हैं, क्या constraints हैं, सबसे पहले political interference, हर एक जगे ये challenge थो होता ही, आपको होता है, वो politicized है, work करता है according to the direction of the political parties, NPA बढ़ रहे हैं, क्यों farmer एक बार ले तो लेते हैं, लेकिन वो गरीब हैं, तो उनके पास इतनी income generate नहीं हो पाती कि वो वापिस कर पाएं पैसा, NPA बढ़ रहे हैं, supervision भी अच्छा नहीं है, उसके बाद जो loan waivers कई बार सरकार दे दे हैं, तो इसका burden एकदम से आ जाता है, तो ये बहुत बड़ा challenge है, agriculture credit के लिए, फिर से जो एक बार मान लीजिए, आपने कुछ एक लाग रुपए दे रखे हैं, फिर एक नई सरकार आई, उसने एक लाग की माफी कर दी, तो bank को तो वो कही ना कई balance अपनी sheet में ही गडबड क करती है, ऐसी किसी भी organization को, area of operation की बात करों तो मैं वो primary agro cooperative society तक सीमित है, बहुत confined है, area बड़ा नहीं है, हर आदमी तक पहुंच नहीं है, cooperative societies की, technology कमी है, अप्ग्रेड करना पड़ेगा उसको, एक से जादा जो है, regulators है, cooperative societies के, जहां भी multiple regulators आ जाते हैं, दिक्कते अपने जैकि जैसे RBI, NABAD और respective states भी, तो यह तीन जो regulators हैं, यह problem cause करते हैं, एक unified regulator आना चाहिए इसके लिए भी, तो भाई अब technology को इस्तमाल करें, कैसे सुधार ला सकते हो, सबसे पहले एक database create कर सकते हैं हम लोग, technology की मदद से, उससे क्या, आसानी से जो भी organization आएगी, वहाँ पे, उसको वहाँ पे मौजूद किसानों की information मिल जाएगी, कि भाई जो इतने प्रतिश्चत किसान है, यह small और marginal है, यह है rich, बाकी जो है, बीच के हैं, तो इनको जादा जरूरत है, तो इनको पहले दिया जाए credit, इस तरीके कि आप अच्छे coordinate कर पाएंगे, targeting अच्छी हो पाए जाएगा, मतलब इस तरीके कि duplication fraud नहीं होंगे, तो credit जो है दिया गया है, वो अच्छी जगे इस्तमाल होगा, productive कामों में होगा, दूसरी बात, authenticity बढ़ेगी, जैसे कि आधार के आने से targeting बेटर होई है, फिर DBTS आ गया, तो फिर जो पैसा है, जो subsidy है, वो directly आपके खाते में transfer हो जाती है, तो इससे middleman का role बिल्गुल खतम हो गया है, तो वो भी eliminate हो जाएगा, technology जो है, उससे आप awareness भी फहला सकते हैं, SMS भेज सकते हैं, आप mobile पे, या फिर आप WhatsApp messages आते हैं, वीडियो आते हैं, इस तरीके से कुछ share कर सकते हैं, जिससे की awareness आपकी बड़े, finally middleman जो है, नहीं होगा, तो किसी तरीके का आपको debt trap भी नहीं होगा, तो इस तरीके से तीन पार्ट में हमने इस question को deal किया, और तीनों ही parts को पूरी तरह से address भी कर दिया, अगले question पे आते हैं, देखिए ये पूरी तरह question जो है current affairs का question है, आज के time के लिए relevant नहीं है, क्योंकि उस समय य TRR Land Acquisition Rehabilitation and Resettlement Act 2013 उसमें एक नया प्रावधान Right to Fair Compensation and Transparency ये effect में आया था, इस वज़े से question पूछा गया है, हम लोग एक structure discuss कर लेते हैं इसका, लेकिन इसका पूरा model answer discuss करने का अभी के time पे मतलब नहीं है, relevance कम है, क्योंना हम लोग वो question पे जादा जोर डाले, जो अभी के time पे relevant है, तो इसलिए मैंने इस question की approach तयार कर दी है, पर model answer मैंने नहीं तयार किया, वो आप approach देखके एक बार खुद लिखने की कोशिश करें, देखिए economic development से question है, कोई keyword नहीं है, मैंने question को तोड़ा L.A.R.R. Act की बात हो रही है, उसमें क्या एक right to fair compensation जुड़ा था, जो के लिए 2014 की UPSC paper हैं पूछा गया, जो main issues क्या prevalent है, जो act ने address कर दी है, मतलब पहले क्या issues थे और आज वो किस तरीके से address हैं, और implication क्या है, इसका industry पे और agriculture पे, अपरोच देखिए ऐसी follow करेंगे, सबसे पहले आप mention करिए इस act के बारे में, और ये जो नया चीज जो add हुई है उसके बारे में, उसके बाद आप ये बताएं कि क्या scenario prevalent था act के पहले, उसके बाद act आने से किस तरीके से जो दिक्कते हैं इसको solve किया गया है, तो आप issues prevalent क्या थे और कैसे scenario बदल दिया गया ये बताएं, finally आप तीसरे पार्ट में ये बोले कि agriculture और industrialization पे ये इसका कैसे पढ़ा है, तो दो बना लें इसमें भी, आप सब headings agriculture और industrialization और इसके अंदर content भरें, finally एक कोशिश करें, optimistic, शकारात्मक नोट पे एंड करें कि अगर इस तरीके से चीज़े tackle की गई, तो आगे ये जो act है, इसमें शमता है बहुत कुछ कर जाने की, तो इस तरीके से आपकी एक अच्छी approach develop हो गई, अब आप एक बार इस पर question का answer करने की कोशिश करें, तो आज के लिए इतना ही thank you